हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो चलिए आज की साइंस की क्लास को शुरू करते हैं। तो पाठ आठ पढ़ेंगे, पादप में जनन। तो चलिए पढ़ते हैं इसको। लिखा है, अपने वंश अथवा प्रजाति को बनाए रखने के लिए पादप और जंतुओं के लिए जनन आवश्यक है। कक्षा छह के अध्याय छह में आपने पढ़ा था कि सभी जीव अपने समान जीवों का जनन करते हैं। माता पिता से संतति का जन्म जन्म जनन कहलाता है, लेकिन पादप कैसे जनन करते हैं? पादपों में जनन विभिन्न विधियों द्वारा होता है, जिनके बारे में हम इस अध्याय में पढ़ेंगे। लिखा है जनन की विधियां। तो पादप यानी पौधे किस प्रकार से जनन करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। लिखा है, कक्षा छह में आपने पुष्पी पादप के विभिन्न भागों के बारे में पढ़ा था। पादप के विभिन्न भागों के नाम बताइए और प्रत्येक के प्रकार्यों के बारे में लिखिए। अधिकांश पादपों में मूल, तना और पत्तियां होती हैं। ये पादप के कायक अंग हैं। कौन कौन से? मूल, तना और पत्तियां। वृद्धि की निश्चित अवधि के बाद अधिकांश पादपों में पुष्प खिलते हैं। आपने वसंत ऋतु में आम के वृक्षों को पुष्पित होते देखा होगा। यही पुष्प बाद में आम के उन रसीले फलों को निर्मित करते हैं जिनका आनंद हम गर्मियों में उठाते हैं। हम फलों को खाते हैं और सामान्यतः बीजों को फेंक देते हैं। बीज अंकुरित होकर नया पादप बनाते हैं। यदि ऐसा है तो पादप में पुष्पों की क्या भूमिका है? पुष्प पादप में जनन का कार्य करते हैं। वास्तव में पुष्प पादप के जनन अंग होते हैं। किसी पुष्प में किसी पुष्प में केवल नर जनन अंग अथवा मादा जनन अंग या फिर दोनों ही जनन अंग हो सकते हैं। आगे लिखा है, पादप अनेक विधियों द्वारा संतति उत्पन्न करते हैं। इनमें जनन दो प्रकार से होता है, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। तो पादप अलैंगिक जनन में पादप बिना बीजों के ही नए पादप को उत्पन्न करते हैं, जबकि लैंगिक जनन में नए पादप बीजों से प्राप्त होते हैं। तो पादपों में दो प्रकार से जनन होता है, एक लैंगिक और दूसरा अलैंगिक। लैंगिक में क्या होता है? बीजों से नया पादप उत्पन्न होता है, जबकि अलैंगिक में बिना बीजों के ही नया पादप यानी पौधा उत्पन्न कर सकते हैं। तो सबसे पहले पढ़ेंगे अलैंगिक जनन के बारे में, और अलैंगिक जनन से प्रश्न पूछा जाता है और पूछा भी गया है। तो चलिए पढ़ते हैं। लिखा है, अलैंगिक जनन में नए पादप बीजों अथवा बीजाणुओं के उपयोग के बिना ही उगाए जाते हैं।
अब पहेली क्या समझती थी यह भी लिखा है। लिखा है पहेली यह समझती थी कि नए पादप सदैव बीजों से ही उगते हैं, लेकिन उसने कभी गन्ना, आलू, गुलाब के बीज नहीं देखे। वह जानना चाहती है कि ये पादप कैसे जनन करते हैं। तो गन्ना, आलू, गुलाब सभी में अलैंगिक जनन होता है और किस प्रकार से होता है ये नीचे पढ़ेंगे। लिखा है कायिक प्रवर्धन। तो कायिक प्रवर्धन से इन सभी में जनन होता है। तो किस प्रकार से होता है? लिखा है यह एक प्रकार का अलैंगिक जनन है जिसमें पादप के मूल, तने, पत्ती अथवा कली जैसे किसी कायिक अंग द्वारा नया पादप प्राप्त किया जाता है। क्योंकि जनन पादप के कायिक भागों से होता है, अतः इसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं। तो कायिक प्रवर्धन किसमें किसमें होता है ये भी जान लेते हैं। तो गुलाब में किसी गुलाब के तने की कलम से जनन। तो गुलाब की कलम है उसको मिट्टी में दबा दिया जाता है और उस पर पानी डालते रहते हैं, कुछ दिनों में नया पौधा उत्पन्न हो जाता है। इसी प्रकार से आलू में भी कायिक जनन ही होता है, कायिक प्रवर्धन। तो आलू वाला क्रियाकलाप जो है वो पढ़ लेते हैं। लिखा है एक ताजा आलू लीजिए, आवर्धक लेंस की सहायता से इस पर पड़े छत चिन्हों को देखिए। आपने देखा होगा कि आलू कुछ समय तक रखे रहते हैं तो उन पर इस प्रकार के कुछ चिन्ह दिखाई देते हैं। आगे लिखा है आपको इनमें कलिका या कलिकाएं दिखाई दे सकती हैं। छत चिन्ह को आंख भी कहते हैं। आलू के कुछ टुकड़े काटिए जिनमें से प्रत्येक में एक आंख अवश्य हो और उन्हें मिट्टी में दबा दीजिए। उस स्थान पर कुछ दिनों तक पानी डालते रहिए जहां आपने आलू के टुकड़ों को मिट्टी में दबाया था। कुछ दिन बाद आलू के टुकड़ों को खोद कर निकाल लीजिए, आप क्या देखते हैं। इसी प्रकार अद, अदरक अथवा हल्दी भी उगा सकते हैं। तो कायिक प्रवर्धन आलू में, गुलाब में, अदरक में, हल्दी में इसी प्रकार से प्रजनन होता है। इसके अतिरिक्त कुछ और उदाहरण भी होते हैं। यहाँ पर लिखा है ब्रायोफिलम पत्थर चट्टा। तो ये एक पौधा है, इसके बारे में लिखा है। लिखा है पत्थर चट्टा में पत्ती के किनारे से गर्त में कलिकाएं होती हैं। यदि इस पादप की पत्ती आर्द्र मृदा पर गिर जाए तो प्रत्येक कलिका नए पादप को जन्म दे सकती है। कुछ पादपों की जड़ें भी नए पादपों को जन्म दे सकती हैं। उदाहरण के लिए शकरकंद और डहेलिया। ये होती है पत्थर चट्टा की एक पत्ती है और इस प्रकार इससे नए पादप बन जाते हैं। आगे लिखा है कैक्टस जैसे पादप के वे भाग जो मुख्य पादप से अलग हो जाते हैं नए पादप को जन्म देते हैं। प्रत्येक विलग्न भाग नए पादप के रूप में वृद्धि कर सकता है। यानी कैक्टस होता है उसके किसी भाग को काट कर मिट्टी में दबा दिया जाए तो उससे नया पौधा उत्पन्न हो जाता है।
आगे लिखा है, कायिक प्रवर्धन द्वारा पादप कम समय में उगाए जा सकते हैं। बीजों से उगाए जाने वाले पादप की अपेक्षा कायिक प्रवर्धन द्वारा उत्पन्न पादपों में पुष्प और फल कम अवधि में ही आ जाते हैं। नए पादप जनक पादप की यथार्थ प्रतिलिपि होते हैं क्योंकि वे एक ही जनक द्वारा उत्पन्न होते हैं। इस अध्याय में आगे आप पढ़ेंगे कि इसके विपरीत लैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न होने वाले पादप में माता पिता दोनों के गुण होते हैं। लैंगिक जनन के परिणाम स्वरूप पादप बीज उत्पन्न करते हैं। तो कायिक प्रवर्धन के बारे में जान लिया, अब जानते हैं मुकुलन के बारे में। लिखा है, आपने पहले ईस्ट के बारे में पढ़ा है, जिसे केवल सूक्ष्मदर्शी द्वारा ही देखा जा सकता है। इनके लिए यदि पर्याप्त पोषण उपलब्ध हो तो ईस्ट कुछ ही घंटों में वृद्धि करके गुणन करने लगते हैं, अर्थात जनन करने लगते हैं। याद रखिए, ईस्ट एक एकल कोशिका जीव है। आइए हम देखते हैं कि यह जनन कैसे करते हैं। तो ईस्ट कैसे जनन करता है, इसके लिए क्रियाकलाप को पढ़ना होगा। तो चलिए पढ़ते हैं। लिखा है, बेकरी से ईस्ट केक अथवा क्या लिखा है, बेकरी से ईस्ट केक अथवा केमिस्ट की दुकान से ईस्ट पाउडर खरीद लें। चुटकी भर ईस्ट लेकर इसे किसी ऐसे पात्र में रखें जिसमें कुछ जल हो। इसमें एक चम्मच शक्कर डालकर उसे जल में घोल लें। अब उस पात्र को किसी कमरे के गर्म भाग में रखें। एक घंटे के पश्चात इस द्रव की एक बूंद कांच की स्लाइड पर रखकर सूक्ष्मदर्शी से देखें, आपको क्या दिखाई देता है। आप नई ईस्ट कोशिकाओं को देख सकते हैं। तो इस प्रकार से जैसे इस चित्र में दिखाया गया है, ये ईस्ट कोशिका है, ये विकसित हो रहा है मुकुल और नवीन मुकुल और मुकुल श्रृंखला। तो इस प्रकार ईस्ट में मुकुलन द्वारा जनन होता है। आगे लिखा है, ईस्ट कोशिका से बाहर निकलने वाला छोटे बल्ब जैसा प्रवर्ध मुकुल या कली कहलाता है। मुकुल क्रमशः वृद्धि करता है और जनक कोशिका से विलग होकर नई ईस्ट कोशिका बनाता है। नई ईस्ट कोशिका विकसित होकर परिपक्व हो जाती है और फिर नई ईस्ट कोशिकाएं बनती हैं। कभी-कभी नवीन मुकुल नए मुकुल नवीन मुकुल से नए मुकुल विकसित हो जाते हैं, जिससे एक मुकुल श्रृंखला बन जाती है। यदि यह प्रक्रम चलता रहे तो कुछ ही समय में बहुत संख्या में ईस्ट कोशिकाएं बन जाती हैं। तो मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? ईस्ट में होता है, इस बात को याद रखिए। अब पढ़ते हैं खंडन के बारे में। लिखा है, आपने तालाबों अथवा ठहरे हुए पानी के अन्य जलाशयों में हरे रंग के अवपंक्ति गुच्छे तैरते हुए देखे होंगे। ये शैवाल हैं। जब जल और पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं तो शैवाल वृद्धि करते हैं और तेजी से खंडन द्वारा गुणन करते हैं। शैवाल दो या अधिक खंडों में विखंडित हो जाते हैं। ये खंड अथवा टुकड़े नई जीवों में वृद्धि कर जाते हैं। यह प्रक्रम निरंतर चलता रहता है और कुछ ही समय में शैवाल एक बड़े क्षेत्र में फैल जाता है। तो आपने देखा होगा कि तालाब तालाबों पर जो हरी हरी दिखाई देती है उसे शैवाल कहते हैं। तो ये खंडन द्वारा जनन करते हैं और कुछ ही समय में एक बहुत बड़े क्षेत्र पर फैल जाते हैं। आगे लिखा है बीजाणु निर्माण। लिखा है अध्याय एक में आपने पढ़ा कि डबल रोटी में वायु में उपस्थित बीजाणुओं से कवक उग जाते हैं। अध्याय एक में दिए गए क्रियाकलाप को दोहराइए। डबल रोटी पर रुई के जाल में बीजाणुओं को देखिए। जब बीजाणु निर्मुक्त होते हैं तो ये वायु में तैरते रहते हैं। क्योंकि ये बहुत हल्के होते हैं इसलिए लंबी दूरी तक जा सकते हैं। बीजाणु अलैंगिक जनन ही करते हैं क्योंकि प्रत्येक जीवाणु उच्च ताप और निम्न आर्द्रता जैसी प्रतिकूल परिस्थितियों में परिस्थितियों को झेलने के लिए एक कठोर सुरक्षात्मक आवरण से ढका रहता है, इसलिए ये लंबे समय तक जीवित रह सकते हैं। अनुकूल परिस्थितियों में बीजाणु अंकुरित हो जाते हैं और नए जीव में विकसित हो जाते हैं। मांस और फर्न जैसे पादप में भी जनन बीजाणुओं द्वारा होता है। तो कवक में बीजाणु द्वारा जनन होता है, इस बात को याद रखिएगा। यहाँ इस चित्र में आप देख सकते हैं। और फर्न में बीजाणु द्वारा जनन होता है, इस बात को भी याद रखिएगा, प्रश्न में पूछा जा सकता है। तो मांस, फर्न और कवक, इनमें बीजाणुओं द्वारा जनन होता है, इसको याद रखिएगा। आगे लिखा है लैंगिक जनन। तो अब लैंगिक जनन के बारे में पढ़ते हैं। लिखा है पुष्प की संरचना के बारे में आप पहले पढ़ चुके हैं। आप जानते हैं कि पुष्प के पादप जनन अंग होते हैं, पुंकेसर नर जनन अंग और स्त्री केसर मादा जनन अंग होते हैं। तो पुंकेसर होता है नर जनन अंग और स्त्री केसर मादा जनन अंग। तो इसको समझने के लिए क्रियाकलाप पढ़ना आवश्यक है, तो चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा है सरसों, गुड़हल या पिटूनिया का कोई पुष्प लीजिए और इसके जनन अंगों को पृथक कीजिए। पुंकेसर और स्त्री केसर के विभिन्न भागों का अध्ययन कीजिए।
ऐसे पुष्प जिनमें या तो केवल पुंकेसर अथवा केवल स्त्री केसर उपस्थित होते हैं, एक लिंगी पुष्प कहलाता है। यानी कि ऐसा पुष्प उसमें या तो केवल पुंकेसर हो या स्त्री केसर हो तो ऐसा पुष्प कहलाएगा एक लिंगी पुष्प। आगे लिखा है, जिन पुष्पों में पुंकेसर और स्त्री केसर दोनों ही होते हैं वे द्विलिंगी पुष्प कहलाते हैं। मक्का, पपीता और ककड़ी या खीरे के पौधे में एक लिंगी पुष्प होते हैं। तो एक लिंगी पुष्प में मक्का, पपीता, ककड़ी या खीरे के जो पुष्प हैं वो एक लिंगी है, इनको याद रखिएगा उदाहरण के लिए। और जो द्विलिंगी पुष्प हैं उनके बारे में लिखा है, जबकि सरसों, गुलाब और पिटूनिया के पौधों में द्विलिंगी पुष्प होते हैं। नर और मादा एक लिंगी पुष्प दोनों एक ही पादप पर उपस्थित हो सकते हैं अथवा भिन्न पादपों पर पाए जा सकते हैं। क्या आप पुंकेसर में पराग कोश और तंतु को पहचान सकते हैं? पराग कोश में पराग कण होते हैं जो नर युग्मकों को बनाते हैं। स्त्री केसर में वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय होते हैं। अंडाशय में एक या अधिक बीजांड होते हैं। मादा युग्मक अथवा अंड का निर्माण बीजांड में होता है। लैंगिक जनन में नर और मादा युग्मकों के युग्मन से युग्मनज बनता है। तो इन चित्रों को समझ लीजिए, ये पुंकेसर है, ये पुतंतु है और ये पराग कोश है। ये स्त्री केसर है, ये है वर्तिकाग्र, ये वर्तिका, ये बीजांड है और ये अंडाशय है। अब समझ समझ लेते हैं परागण के बारे में। लिखा है, सामान्यतः पराग कणों में दृढ़ सुरक्षात्मक आवरण होता है जो उन्हें सूखने से बचाता है। क्योंकि पराग कण हल्के होते हैं अतः वह वायु अथवा जल द्वारा बहाकर ले जाए सक, जा सकते हैं। पुष्पों पर बैठने वाले कीटों के शरीर पर पराग कण चिपक जाते हैं। जब कीट उसी प्रकार के किसी अन्य पुष्प पर बैठते हैं तो पुष्प के वर्तिकाग्र पर कुछ पराग कण गिर जाते हैं। पराग कणों का पराग कोश कोश से पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण परागण कहलाता है। यदि पराग कण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो इसे स्वपरागण कहते हैं। पुष्प के पराग कण उसी पादप के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो इसे परपरागण कहते हैं।
तो यदि पराग कण उसी पुष्प पर गिरते हैं तो उसे स्वपरागण, और यदि उसी पादप के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो इसे पर परागण कहते हैं। अब पढ़ते हैं निषेचन के बारे में। लिखा है नर तथा मादा युग्मकों के युग्म युग्मन द्वारा बनी कोशिका युग्मनज कहलाती है। युग्मनज बनाने के लिए नर और मादा युग्मकों के युग्मन का प्रक्रम निषेचन कहलाता है। युग्मनज भ्रूण में विकसित होता है। अब पढ़ते हैं फल और बीज का विकास। तो फल और बीज का विकास किस प्रकार होता है इसके बारे में लिखा है। लिखा है निषेचन के पश्चात अंडाशय फल में विकसित हो जाता है, जबकि पुष्प के अन्य भाग मुरझा कर गिर जाते हैं। परिपक्व हो जाने पर अंडाशय फल के रूप में विकसित हो जाता है। बीजांड से बीज विकसित होते हैं। बीज में एक भ्रूण होता है जो सुरक्षात्मक बीजावरण के अंदर रहता है। कुछ फल गूदेदार और रसीले होते हैं, जैसे आम, सेब और संतरा। कुछ फल कठोर होते हैं, जैसे बादाम और अखरोट। तो इस चित्र में सेब छपा है और ये बादाम। तो सेब होता है गूदेदार और बादाम होती है कठोर। आगे लिखा है बीज प्रकीर्णन। लिखा है प्रकृति में एक ही प्रकार के पादप विभिन्न स्थानों पर उगे हुए पाए जाते हैं। ऐसा बीजों के विभिन्न स्थानों पर प्रकीर्णन के कारण होता है। कभी-कभी किसी वन अथवा खेत या फिर उद्यान में चहलकदमी करते समय आपको अपने वस्त्र पर फलों के बीज चिपके दिखाई देते होंगे। क्या आपने कभी यह जानने का प्रयास किया कि ये बीज आपके वस्त्रों पर कैसे चिपक जाते हैं? कल्पना कीजिए कि किसी पादप के सभी बीज एक ही स्थान पर गिरकर वहीं उग आए। आपके विचार में इस परिस्थिति में क्या होगा? पादप के नवोद्भिदों के बीच धूप, जल, खनिजों और स्थान के लिए गंभीर स्पर्धा होगी। संभवतः उनमें से कोई भी स्वस्थ पादप के रूप में विकसित नहीं होगा। पादपों को बीजों के प्रकीर्णन से लाभ होता है, इसलिए एक ही प्रकार के पादप के नवोद्भिदों में सूर्य के प्रकाश, जल और खनिजों के लिए परस्पर स्पर्धा की संभावना कम हो जाती है। प्रकीर्णन पादप को व्यापक क्षेत्र में वितरित होने में सहायक होता है ताकि वे नए आवासों में अपनी पकड़ बनाने में समर्थ हो सकें।
तो आज के लेसन में पादप किस प्रकार से जनन करते हैं इसके बारे में जाना है और बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ा है, जैसे कायिक प्रवर्धन, मुकुलन, खंडन, निषेचन, इन सब महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जाना है। तो आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।